Hello amazing learners, welcome to Art Theory Mastery channel. आज की वीडियो में हम देखेंगे जो 2021 का पेपर हुआ था नवंबर महीने का, तो उसके बारे में जानेंगे। ये वीडियो उसी के ऊपर बेस्ड है और आपको पता होगा कि जिस जिसका भी अब रिजल्ट आ चुका है, क्योंकि 19 तारीख को फरवरी की, तो उसमें आ चुका है 2022 में रिजल्ट जो 2021 वाले पेपर का। और जिस जिसको इस वीडियो से हेल्प मिल रही है तो वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखे, है ना, क्योंकि 2012 से 20 तक की जो है आपको कंटिन्यूस वे में मिली है सारी वीडियोस, सारे QUESTION PAPER। और आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस जो पीडीएफ है इसका भी लिंक मिलेगा, ठीक है। तो जिस जिसको हेल्प हो रही है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेंशन करें। और आपको पता ही है लास्ट ईयर मैंने कोचिंग भी शुरू करी थी, तो उसके भी रिजल्ट मैं क्लास के लास्ट में, जो ये वीडियो है उसके लास्ट में शेयर करूँगा, ठीक है, कि कितने का Net क्लियर हुआ, है ना, वो सारी चीज़ें मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। और एक और गुड न्यूज़ है कि इस समय यानी 2021 में मैंने भी Net का एग्ज़ाम दिया था और ये मेरा सेकंड जो है JRF निकला, ठीक है, सेकंड JRF निकला, थोड़ा सा अच्छा भी लग रहा है, बट इस बार मैंने मेहनत करी थी फॉर स्टूडेंट पर्पस, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले यही बोलूँगा कि पहली बार आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले, इस वीडियो को फैलाए ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि लोगों को इस चैनल के बारे में नहीं पता चल रहा, ठीक है, तो फैलाए इस चीज़। और देखिए जिसका नहीं हुआ इस बार तो अपनी मेहनत को निरंतर वे में करते रहे, है ना, कॉन्टिन्यूस वे में करते रहे, सफलता जरूर मिलेगी, ठीक है। पहले समय में यानी जो बहुत ही ज़्यादा मेहनत करते उन्हीं को मिल पाती है, ठीक है। अगर किसी को किसी कारणवश नहीं मिल पाई तो अपना प्रयास जारी रखे, ठीक है, सफलता आपकी ज़रूर मिलेगी। तो चलिए इसी के साथ हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने देखिए ये रहा, क्योंकि आपको पता है Visual art और फर्स्ट पेपर साथ में ही होता है, तो ये 43 जो है पेज नंबर अराउंड पे आपको Visual art का जो है पेपर मिल जाता है, ठीक है। तो सब्जेक्ट है हमारा Visual art का, तो इसको हम शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, और इस बार ना हिंदी इंग्लिश का कोई भी पंगा नहीं था, है ना, हिंदी और इंग्लिश में आपको भाषा चेंज करने के लिए कोई वो नहीं थी, तो इसमें दे दिया गया था, है ना, दोनों इकट्ठे ही दे दिए गए थे। तो देखिए पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर कि match list one to list two, ठीक है, पहले को दूसरे से मिलाना है। तो अगस्टस रिनोयर, ठीक है, अगस्टस रिनोयर का जो है स्टैंडिंग वीनस रहेगा। एडगर देगास, एडगर देगास का देखो कभी कोई भी डांसिंग वगैरह की गर्ल हो, जैसे बैले डांस वगैरह, तो ये डेगा ही बनाता है, तो एडगर देगास हो गया little dancer of 14 years. Picasso का ये एब्स्थीन्स हो गया, है ना, अब अम्बर्तो बोकिनी का हो जाएगा ये unique form of continuity in space, ठीक है। तो ये आपके जो है आसानी से आप ऐसे लगा लोगे, standing Venus, Edgar Degas, little dancer, Picasso, glass of absinthe और Umberto Bocchini unique form of कंटिन्यूटी इन स्पेस, ठीक है। तो ये पहला क्वेश्चन था, है ना। इसके अनुसार जो है आंसर की वगैरह मिला के मैं ना सीधा बता रहा हूँ, ये आपका आंसर है, ठीक है। इसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, the following type face और सेरिफ फेस। अब देखिए सेरिफ क्या होता है, सेंस सेरिफ क्या होता है। सेरिफ होता है जिसके किनारे निकले होते हैं, है ना, जैसे रोमन के टेक्स्ट देखोगे आप, है ना, वो सारे ही सेरिफ में होते हैं, है ना, जिसके किनारे निकले होते हैं। सेंस सेरिफ क्या होता है, जिसके किनारे नहीं निकले होते हैं, है ना, एकदम फ्लैट होता है, कोई भी किनारा नहीं होता, है ना, चाहे किनारे आपका बोल्ड हो, कर्व हो, कैसा भी हो, अगर है तो वो सेरिफ है, नहीं है तो वो गोथिक है या आपका सेंस सेरिफ है, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा सेरिफ फेसेस कौन से हैं, ठीक है। तो आपको पता है टाइम्स रोमन, तो इसके तो किनारे निकले होंगे, तो ये नहीं है, यानी सेरिफ है, नॉन सेरिफ नहीं है, ठीक है, ये हो गया। इसके बाद देखिएगा हेल्वेटिका आपका गोथिक में आता है तो सेंस सेरिफ हो गया। जॉर्जियो, ठीक है, ये आपका सेरिफ फॉन्ट है, ठीक है, तो आपका ये दो सेंस सेरिफ हो जाएंगे और दो सेरिफ हो जाएंगे, मतलब हेल्वेटिका और गिलसन ये सेंस सेरिफ है जिसके किनारे नहीं निकले होते हैं, और न्यू टाइम्स रोमन और जॉर्जियो ये दो आपके हैं सेरिफ जिसके किनारे निकले होते हैं, ठीक है। तो ये दो आपके आंसर हो जाएंगे, है ना, न्यू टाइम्स रोमन और जॉर्जिया, ठीक है। तो इसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, वुड इंग्रेविंग इस प्रकार की लकड़ी के फलक पर किया जाता है। जो हम वुड इंग्रेविंग करते हैं, आपको पता ही है, जब रिलीफ प्रिंटिंग करते हैं तो वुड और लिनो इन दोनों के ऊपर ही करते हैं। तो वुड इंग्रेविंग के लिए जो वुडन प्लांक है, जो कौन सी लकड़ी हम यूज करते हैं, तो एंड ग्रेन वाली लकड़ी को यूज किया जाता है। एंड ग्रेन होता है जैसे आपकी मान लीजिए ये पेड़ है, है ना, उस पेड़ की जब हम लकड़ी को यूज करते हैं तो वो ऐसे ही लकड़ी होनी चाहिए, है ना, वो यहीं से कटेगी, है ना। अगर कोई पेड़ है तो उसके जो रेशो होते हैं, ग्रेन्स होते हैं, है ना, तो वो अगर ज़्यादा करीब होंगे, जुड़े हुए होंगे तो ज़्यादा अच्छे होंगे, ठीक है। तो वही उसी को एंड ग्रेन कहते हैं, जिसके रेशे ग्रेन जो है जुड़े हुए हो, है ना। एंड ग्रेन वाली लकड़ी को वुड इंग्रेविंग में यूज करेंगे। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नेक्स्ट है, अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर कि which technique was use by Rembrandt in print making. Rembrandt आपको पता है ड्रामेटिक लाइट्स वगैरह के लिए यूज करता है, और रेम्ब्रांट है ना हिंदी में है कि प्रिंट मेकिंग की कौन सी तकनीक इस्तेमाल करता था, तो ये जो ड्राई पॉइंट है ना वो और एचिंग, इन दोनों को काफी यूज करता था कौन, तो रेम्ब्रांट, है ना, एक तो ड्राई पॉइंट और एचिंग, ठीक है। और कमेंट सेक्शन में बताओ कि लिथोग्राफी की खोज सत्रह सौ अट्ठानवे में किसने करी थी, ठीक है, तो वो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। और आपको पता ही है कि रेम्ब्रांट ने किस पे, तो dry point etching, dry point और एचिंग इन दोनों पे काम किया। तो अगला देखिएगा इसका क्वेश्चन है, आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करना है, तो match list one to second, ठीक है, लिस्ट यानी सूची पहले को दूसरे से मिलाना है। तो ओल्ड स्पाइस, अब देखो ये कुछ टैगलाइंस रहेगी कौन से ब्रांड्स की, ठीक है, तो उसको उससे मिलाना है। तो ओल्ड स्पाइसेस ये किसका है, तो स्मेल फंटास्टिक, स्मेल फंटास्टिक की कौन से ओल्ड स्पाइस रहेगी, ठीक है। आईसीआईसी बैंक, ठीक है, बैंक के तो आप समझते ही हो थोड़ा सा, यानी आपका ख्याल, आपका विश्वास, ऐसी चीजें सारी जो रहती है। लक्स कोजी, लक्स कोजी में क्या है, तो अपना लक पहन के चलिए। किनले, किनले का है विश्वास करें, ठीक है। तो ये कुछ हो गए जो ब्रांड है उसके फेमस टैगलाइंस, ठीक है। तो आईसीआईसीआई बैंक का ख्याल आपका, लक्स कोजी अपना लक पहन के, और किनले विश्वास करो, ठीक है। ये कुछ ब्रांड्स और उसके क्या रहेंगे, तो उनकी टैगलाइंस, टैगलाइन को पंचलाइन भी कहते हैं। तो देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि select correct chronological sequence of artist, ठीक है। आर्टिस्ट जो रहेंगे उनके करेक्ट क्रोनोलॉजिकल मतलब जो काल क्रम के अनुसार हमें लगाना है, ठीक है। तो सबसे पहले यंगेस्ट आर्टिस्ट देख लो और सबसे लास्ट का जो लग रहा है आपको कि ये ओल्डेस्ट रहेगा, तो उससे क्या होता है, आप एक मतलब नियर बाय ऑप्शन पे पहुंच जाते हो। तो देखिए जैक्सन पोलाक जिसको एक्शन पेंटर माना जाता है, तो ये यूएस में होता है उन्नीस सौ बारह करीब में, ठीक है। विलियम डी कुनिंग ये उन्नीस सौ चार का आर्टिस्ट रहेगा, यानी जन्म जन्म बता रहा हूँ मैं, यानी बर्थ कब हुआ, तो de Kooning, William de Kooning उन्नीस सौ चार में जन्म होता है नीदरलैंड में। मार्क रोथोन को इनको यानी जन्म होता है उन्नीस सौ तीन में। रॉबर्ट मॉरिस इनका जन्म होता है उन्नीस सौ इकतीस में, ठीक है। तो बारह चार तीन इकतीस, तो सी हमारा सबसे पहले आएगा और इकतीस यानी डी बाद में, ठीक है। तो सी यहाँ पे और डी यहाँ पे, तो देखो इन दो ही ऑप्शन में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आपका ये हो जाएगा सी पहले आ जाएगा फिर बी आ जाएगा, तो ये चौथा ऑप्शन बिल्कुल आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो जैक्सन पोलाक कितना हो गया उन्नीस सौ बारह करीब में, डी विलियम डी कुनिंग उन्नीस सौ चार, मार्क रोथन को उन्नीस सौ तीन और रॉबर्ट मॉरिस उन्नीस सौ इकतीस, ठीक है। ये कुछ सीक्वेंस रहेंगे और इस सीक्वेंस के अनुसार आपको फिर लगाना होगा, है ना। कालक्रम यानी क्रोनोलॉजिकल, एंटी क्रोनोलॉजिकल मतलब रिवर्स में पूछ लेते हैं या विरोधी में पूछ लेते हैं, तो फिर आपको उल्टे क्रम में चलना होता है। तो देखिएगा ये क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट देखिएगा, हेनरी मूर निम्नलिखित में से किससे प्रभावित है, है ना, इन्फ्लुएंस किससे थे हेनरी मूर, तो आपको पता ही है माया एस्टेक स्कल्पचर, ठीक है, उससे काफी प्रभावित है ये हेनरी मूर, है ना। तो ये आपका माया एस्टेक वाला सही हो जाएगा, हेनरी मूर काफी इन्फ्लुएंस थे। और ये रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है, प्रीवियस ईयर में आपको जो है पता चल जाएगा। तो देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि from the following which of the regard as the first tomb constructed in marble in India. अब देखो भारत में पहला मकबरा, टॉम, टॉम होता है मकबरा, जो भारत में सबसे पहले जो मार्बल, व्हाइट मार्बल मतलब संगमरमर का बना हुआ है, ठीक है, तो कौन सा माना जाता है? तो आपको पता ही होगा जब सल्तनत वंश चल रहा था तो उस समय ये मांडू वगैरह के साइड जिसके अंदर मालवा वगैरह आता है, तो वहां पे होशंग शाह का जो मकबरा था, है ना, होशंग शाह का टॉम, ये सबसे पहले बनाया गया, मतलब प्योर मार्बल में, है ना। अगर मुगल की बात करें तो ये इतमादुद्दौला जो जहांगीर की बीवी ने बनवाया था अपने पिता के लिए, तो उसका मकबरा, उसका टोम्ब जो है मुगल काल का रहेगा व्हाइट मार्बल का, बट इंडिया का पहला बोला गया है व्हाइट मार्बल का, है ना, संगमरमर का, तब ये होशंग शाह का मकबरा रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Christ Christ on the throne being mocked was created by, ठीक है, Christ on the throne being mocked किसकी रचना है? तो ये अल्बर्ट ड्यूरर की रचना है, है ना, उसका जो है क्रिएशन किया गया आ, काम है। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन है, choose the following the monument that have an apsidal plan. अब देखो एप्सिडल प्लान क्या होता है, सबसे पहले तो ये समझ लो कि जैसे शुरुआत में तो आपको यानी बौद्ध वगैरह में ही देखने को मिलेंगे एप्सिडल प्लान, जिसमें एक सेमी सर्कुलर है ना, अर्ध गोलाकार ऐसे देखने को मिलेगा, जिसमें मेजरली बुद्ध की मूर्ति या बुद्ध के स्तूप वगैरह होते थे बीच में, ठीक है, तो ऐसे करके जो है आकार में रहेंगे ये apsidal plan from top view, है ना, बर्ड आई व्यू जिसे कहते हैं, तो वैसे ही इसके जो है प्लानिंग रहेगी, तो उसी को एप्सिडल प्लान कहते हैं। तो देखिएगा इस प्लान के अकॉर्डिंग कौन कौन से टेम्पल आते हैं, है ना, हमें बताना उसे। तो भाजा चैत्य, ठीक है, भाजा की जो गुफाएं हैं, भाजा कार्ले, ठीक है, तो इसमें आपको क्या देखने को मिलेगा कि जो इनके प्लान्स हैं, है ना, थोड़े से अर्ध गोलाकार है यानी एप्सिडल में, ठीक है, तो वो हो गया भाजा हो गया आपका, दुर्गा का आईहोल टेम्पल हो गया, ये भी काफ़ी फेमस है, ठीक है, इनके जो ऊपर से देखोगे तो आपको ऐसे ही एप्सिडल प्लान देखने को मिलेगा, ठीक है, और ये त्रिविक्रम टेम्पल जो महाराष्ट्र में है, ठीक है, तो इनके जो टेम्पल के हैं तो आपको ऐसे देखने को मिलेंगे, ठीक है, ऐसे सेमी सर्कल में एप्सिडल प्लान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिएगा, ठीक है, भाजा चैत्य आपका एप्सिडल प्लान में हो गया, दुर्गा का मंदिर और त्रिविक्रम महाराष्ट्र में, ठीक है, ये हो गया आपके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मुद्रण की प्राचीन विधि में प्रयोग की जाने वाली स्याही थी, ठीक है, जो प्रिंट मेकिंग में यूज करते थे एंशिएंट टाइम, है ना, प्राचीन समय में जो इंक थी तो वो कौन कौन सी कैसी बेस्ड थी, है ना, मीडियम या बाइंडर कैसा होता था, तो बाइंडर जो होता था वाटर बेस्ड होता था, मतलब जल पे आधारित, है ना, ना कि सिरेमिक, तेल और पीवीसी, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, in literature the arts romantic was focused on, ठीक है, जो लिटरेचर मतलब साहित्य व कला में जो रोमांस केंद्रित है वो किस में होता है, तो व्यक्तिगत स्वतंत्रता, है ना, प्रकृति प्रेम और ये तर्क शक्ति से बड़ी है कल्पना, ठीक है, ये सारी चीज़ें बताई गई है, ठीक है, क्या क्या माने गया है, तो individual freedom, love for nature और इसके बाद क्लासिक मोर्टेलिटी और इमेजिनेशन सुपीरियर टू रीजन, ठीक है, ए बी ई, ठीक है, ये को, जो है आंसर माना गया है इस क्वेश्चन का। तो देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन आईडी 607 की, arrange the leading brand across India in terms of weekly ad insertion, ठीक है, जो वो साप्ताहिक निवेश करते हैं बड़े बड़े ब्रांड्स, ठीक है, एडवर्टाइजमेंट में वगैरह वगैरह, तो उनको हमें क्या करना है, तो एक सीक्वेंस में लगाना है। तो देखिएगा Dettol antiseptic liquid, Surf Excel easy wash, Colgate dental cream, Keya Sonet और क्लिनिक प्लस शैम्पू, ठीक है, इनको हमें कैसे करना है, तो अरेंज करना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें visual art का स्टूडेंट को कहीं ना कहीं सारी जानकारी जुटानी होगी अब तो, ठीक है। तो इसमें जो आंसर माना वो देखते हैं, तो ए को सबसे पहले रखा गया, फिर बी को सेकंड नंबर पे, और ई है जो थर्ड नंबर पे रखा गया, और सी को फोर्थ, और लास्ट में रखा गया है डी को, ठीक है। तो ऐसे सीक्वेंस बनाया गया है इनके साप्ताहिक बजट के अनुसार जो ये निवेश करते हैं ना, वीकली इंसर्ट करते हैं ये बड़े बड़े ब्रांड्स, ठीक है। तो ये वाला आंसर माना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आईडी 532 है। तो देखिएगा, who was the directed the documentary film meeting with Manjeet, ठीक है, मीटिंग मंजीत जो फिल्म है, है ना, उसको निर्देशित, है ना, डायरेक्ट किसने किया है, है ना, उस डॉक्यूमेंट्री को, तो बुद्धदेव दास गुप्ता, ठीक है, इन्होंने ये जो है मूवी को डायरेक्ट किया था, ठीक है। अब मेरे को एक कमेंट सेक्शन में बताना है एक मूवी जो विनोद बिहारी की लाइफ पर बनाई गई थी, है ना, और जिसको सत्यजीत रे ने डायरेक्ट किया था, ठीक है, वो भी कई बार क्वेश्चन आया हुआ है Net के एग्जाम में, तो बस कमेंट सेक्शन में करके वो बताइएगा कि वो मूवी जो है उसका नाम क्या है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन है कि लिस्ट वन से सेकंड को मिलाना है। अब देखिएगा लेविगेटर आपको पता ही है किसके लिए यूज होता है, तो आपके लिथोग्राफी में जब हम ग्राइंड करते हैं स्टोन को तो उसके लिए, तो ली जो है लेविगेटर किस में यूज होगा, लिथोग्राफी में होगा। पोटाशियम डाइक्रोमेट को हम स्क्रीन प्रिंटिंग में यूज करते हैं to expose screen. Soft ground, ठीक है, जो ग्राउंड को सॉफ्ट रखते हैं जिसमें जानवरों की चर्बी भी दे, आ, मिलाई जाती है, तो ये किस में आता है, तो एचिंग में आता है, है ना। और ब्रेयर जो है एक टाइप का रोलर होता है जो रिलीफ प्रिंटिंग में यूज किया जाता है।
ठीक है, तो लेविगेटर, शिलामुद्रण मतलब lithography, potassium dichromate screen printing के लिए, है ना, एक्सपोज करने के लिए, सॉफ्ट ग्राउंड उसको यूज करते हैं हम एचिंग में, और ब्रेयर जो है रोलर होता है जो रिलीफ प्रिंटिंग में काम आता है। इसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है लोरेंजो घिबर्ती वाज इटालियन। ठीक है, जो लोरेंजो घिबर्ती है वो इटालियन क्या है, है ना, हमें वो बताना है। तो देखिएगा इसके बाद क्या आता है कि प्रिंट मेकर है, स्कल्प्टर है, फिल्म मेकर है, आर्किटेक्ट है, है ना। तो वो आपका स्कल्प्टर रहेंगे मेनली, है ना, और उसके साथ साथ आर्किटेक्ट भी ये गिबर्ती रहेंगे, है ना। जो लोरेंजो गिबर्ती क्या है, तो स्कल्प्टर मतलब मूर्ति शिल्प हो गया, और वास्तुकार मतलब आर्किटेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या है आपका, तो ये जो क्वेश्चन है 605 का, तो इसमें जो है ना इसको ड्रॉप कर दिया गया है ना, इसका जो मार्क है परसेंटेज का, तो ये इसको ड्रॉप कर दिया गया क्वेश्चन को, और ये जो क्वेश्चन है इसके नंबर सभी को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, बट इसको एवोल्यूशन नहीं दिया गया। ठीक है, मतलब आपके नंबर तो दिए जाएंगे, सबको बराबर बांट दिया गया, बट उसको जो आपका निर्णय जो रिजल्ट होगा उसमें कंक्लूड नहीं किया गया। ठीक है, तो क्वेश्चन ऐसा था कि सेलेक्ट द करेक्ट क्रोनोलॉजी के सीक्वेंस ऑफ द आर्टिस्ट, जो आर्टिस्ट है उनके जो सीक्वेंस है, है ना, उनको हमें एक एक करके लगाना है। तो आपको पता ही होगा कि जो केजी सुब्रमण्यम है इनका जन्म होता है केरला में, है ना, कब होता है तो 1924 करीब में इनका जन्म होता है, और केजी सुब्रमण्यम बहुत ही ज्यादा फेमस है, है ना। मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइएगा जो केजी सुब्रमण्यम है इन्होंने कई सारी टाइल्स का यूज करके, है ना, लखनऊ में एक बहुत बड़ा म्यूरल बनाया था। ठीक है, तो उस म्यूरल का नाम बताइएगा मेरे को, है ना। चित्तो प्रसाद, इनका जन्म होता है कोलकाता में 1915 में। ठीक है, 1915 में पंढरपुर में एक और आर्टिस्ट का जन्म हुआ था, वो भी बताइएगा कमेंट सेक्शन में। ए आर चुगताई, ठीक है, ये पाकिस्तान में जन्म हुआ था इनका, कब, तो अठारह सौ चौरानवे में। और सोमनाथ होरे, ये 1921 में जन्म हुए थे, कहाँ पे, बांग्लादेश के अंदर। जे स्वामीनाथन बहुत ही ज़्यादा फेमस है, 1928 में शिमला में इनका जन्म हुआ था। ठीक है, तो ये कुछ आर्टिस्टों के सीक्वेंस रहेंगे, बट इनके अनुसार जो है इन्होंने ऑप्शन नहीं दिए थे, इसलिए इनको ये जो है क्वेश्चन ही ड्रॉप करना पड़ा। ठीक है, इसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है arrange the following Buddhist site according their location, है ना। ये बुद्धिस्ट साइट जो बुद्ध स्थल है उनको व्यवस्थित करना है उनके किससे, तो लोकेशन के कि कहाँ कैसे स्थित है, है ना, वो भी कौन सी दिशा में, उत्तर से दक्षिण की दिशा में, है ना, नॉर्थ टू साउथ में। तो देखिएगा जो अमरावती है ये आपको पता ही है आंध्र प्रदेश के अंदर आता है, है ना, आंध्र प्रदेश। संघोल ये आता है पंजाब के अंदर, हारवन आता है आपके कश्मीर में, है ना। सांची आपको पता ही है कहाँ पे आता है, तो एमपी मध्य प्रदेश के अंदर। ठीक है, तो कश्मीर सबसे ऊपर होगा, तो नॉर्थ में सबसे पहले कश्मीर आ जाएगा, मतलब आ, कश्मीर मतलब हारवन आ जाएगा, ये पहले नंबर पे हो गया। फिर संगोल आ जाएगा क्योंकि ये पंजाब में।
अमरावती आ जाएगा, यानी पहले फिर आएगा सांची क्योंकि मध्य प्रदेश, फिर लास्ट में आएगा अमरावती, ठीक है। तो इसी हिसाब से जो है हमारा आंसर आ, सही होगा, ठीक है। तो C B D A, C B D A सही है, ठीक है। नेक्स्ट चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिएगा नेक्स्ट है the term Orphism coin by whom. जो ऑर्फिज्म शब्द है किसके द्वारा गढ़ा गया, है ना, जो ऑर्फिज्म शब्द है है ना, किसके द्वारा गढ़ा गया, तो ये गढ़ा गया है अपोलोनियर के द्वारा, ठीक है। अपोलोनियर के द्वारा ऑर्फिज्म जो शब्द है वो गढ़ा गया है, दिया गया है, है ना। कभी भी मैनिफेस्टो आ जाए ऑर्फिज्म का तब भी यही रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा question, select the correct sequence of stone and softer to harder. अब देखो स्टोन यानी जो पत्थर है उसको हमें एक सीक्वेंस देना है, एक कैसे, तो सॉफ्ट से हार्ड की तरफ, है ना, नरम से कठोर की तरफ कैसे पत्थर जाएगा, है ना। तो सबसे कठोर वाला पत्थर देख लो, सबसे ज्यादा कठोर वाला पत्थर होता है ये ग्रेनाइट स्टोन, ठीक है। और सबसे हल्का होता है ये सोप स्टोन, ठीक है। तो आपको पता चल गया डी जो है सबसे हल्का है तो सॉफ्ट, तो आ, सबसे पहले आपका सॉफ्ट स्टोन आ जाएगा, मतलब साबुनी पत्थर जिसे कहते हैं, घिया पत्थर भी कहते हैं, है ना। और ग्रेनाइट स्टोन जो है आपका बहुत हार्ड है, बहुत कठोर है, ठीक है। तो इसी हिसाब से आपका जो सीक्वेंस यहाँ पे लग जाएगा। तो देखिएगा सबसे पहले कौन सा आएगा, तो सबसे पहले आएगा आपका सॉफ्ट स्टोन, ठीक है। इसके बाद आएगा आपका लाइम स्टोन मतलब चूना पत्थर, है ना। फिर आ जाएगा सैंडस्टोन मतलब बलुआ पत्थर, और लास्ट में आ जाएगा ग्रेनाइट पत्थर यानी ग्रेनाइट स्टोन, ठीक है। यही सीक्वेंस आपको जो है लगाना होता है <laughs> एग्जाम के समय में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर एक्चुअली इस बार नंबर नहीं है, है ना, तो देखिएगा, बट हम पहली वीडियो में 50 और नेक्स्ट वीडियो में 50 करेंगे। आपको बस अच्छे से देखना है, समझना है और खुद अटेम्प्ट करना है, क्योंकि कॉन्फिडेंस बिल्डअप की बात है, ठीक है। तो देखिएगा रॉबर्ट मदर वॉल जो है इनका पूछा गया कि किस देश से, किस कंट्री से ये बिलोंग करते हैं, तो ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के रेजिडेंट है, है ना, वहीं पे जन्म वगैरह हुआ है। तो मदर रॉबर्ट वॉल, है ना, किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, तो United States of America. Next question देखिएगा पाँच सौ चौरानवे, लिस्ट वन से सेकंड को मिलाना है, है ना, पेंटिंग और उसके आर्टिस्ट को हमें मिलाना है। तो गोवर्धन जो है किसकी पेंटिंग है, तो मंजीत बाबा की पेंटिंग रहेगी गोवर्धन। पाबूजी राठौर ये कृपाल सिंह शेखावत की पेंटिंग रहेगी, है ना। सूर्य नमस्कार ये रहेगी जतिन दास की। और हिमालयन तो आपको पता ही है, हिमालयन मैन भी कहा जाता है इस निकोलस रॉरिक को, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, है ना, गोवर्धन पूजा, मंजीत बाबा, पाबूजी राठौर, कृपाल सिंह शेखावत, सूर्य नमस्कार जतिन दास और हिमालयन निकोलस रॉरिक। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रतिष्ठापन कलाकार, है ना, जो इंस्टॉलेशन आर्टिस्ट है उनको क्या करना है, आइडेंटिफाई करना है, पहचानना है, है ना। तो जो एक क्रिस्टो है ये इंस्टॉलेशन आर्ट होता है, ठीक है। ये इंस्टॉलेशन आर्ट बहुत लिमिटेड टाइम के लिए होता है, है ना। तो उसी समय में जो है फिर उसके बाद वो हटा लिया जाता है, है ना। ये प्रॉपर किसी नहीं होता, है ना। जैसे इंस्टॉलेशन आर्ट की बात करें तो एनजीएमए में आपने वो ट्री देखी होगी, है ना, वो इंस्टॉलेशन आर्ट के अंदर ही आती है। कोई इसको परमानेंट भी दिखा सकता है, कोई लिमिटेड टाइम के लिए भी दिखा सकता है। नेक्स्ट देखिएगा modern Indian painter G R Santosh, है ना, गुलाम रसूल संतोष जो है is known for which of the following, है ना, किस लिए जाने जाते हैं। तो आपको पता ही होगा ये जी आर संतोष मतलब गुलाम रसूल संतोष, ये तांत्रिक कलाकार है, है ना, जो कश्मीर के हवेलियों में जाके अलग अलग तरीके की तांत्रिक प्रक्रिया करके मतलब उसको पेंटिंग में भी दिखाते थे, ठीक है। तो ये कश्मीर शेषवाद के क्या माने जाएंगे, कलाकार माने जाएंगे, कश्मीरी शेष शैविज्म, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, the following term are related to print media, ठीक है, प्रिंट मीडिया से कौन सा टर्म यानी शब्द जुड़ा हुआ है, है ना, तो वो हमें बताना है। तो आपको पता ही होगा ये जो मैगजीन है ये प्रिंट होती है, मतलब हम पेपर पे देखते हैं इसको, है ना, न्यूज़पेपर भी प्रिंट होता है, तो ये प्रिंट मीडिया के अंदर ही आ जाएगा, है ना, समाचार पत्र और पत्रिका यानी मैगजीन, ठीक है। बाकी आपको पता ही है कमर्शियल मतलब एड्स वगैरह हो गया, पॉइंट ऑफ परचेज, जब आप कुछ सामान खरीदने जाते हो उस समय आपके अगल बगल दिखा दिया जाता है, तो वो हो गया। और जिंगल का मतलब होता है जो रेडियो से रिलेटेड है, है ना, तो ये आपके दो ही आंसर सही होंगे, मतलब पत्रिका और समाचार पत्र, ठीक है, मैगजीन और न्यूज़पेपर। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है फ्लूट प्लेयर। देखिए फ्लूट प्लेयर मतलब जो बांसुरी वादक होते हैं, है ना, ये एक स्कल्पचर बनाया गया है, एक मूर्ति बनाई गई है, तो वो उसका मूर्तिकार पूछा गया था, ठीक है। तो सबसे पहले इसका जो मूर्तिकार है जो ugc के पहले आंसर की आई थी उसमें तो सिर्फ धनराज भगत को माना था, है ना। आगे चलकर जैसे अब फाइनल आ चुके हैं तो अमरनाथ सहगल को भी इसमें माना है, ठीक है। तो ये दोनों ही आर्टिस्ट रहेंगे, मूर्तिकार रहेंगे, स्कल्प्टर, जिन्होंने ये फ्लूट प्लेयर यानी बांसुरी वादक वाली जो है मूर्ति बनाई है। नेक्स्ट देखिएगा, इसको भी जो है ugc ने ड्रॉप कर दिया, है ना, इसके भी इक्वल नंबर मिले हैं बट एवोल्यूशन नहीं हुआ, ठीक है। तो स्टैनली विलियम हाइटर, जिसको जाना जाता है एटलियर 70 के संस्थापक के रूप में, है ना, जो मतलब पता ही है विस्कोसिटी पर काम करते हैं और वही विस्कोसिटी कृष्णा रेड्डी इंडिया में लेके आते हैं, ठीक है। तो देखिएगा ये क्वेश्चन ही ड्रॉप कर दिया, तो इसकी संस्थापना वर्ष पूछा गया था, है ना, जर्मनी में होता है ये। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि 1990 में जो भारतीय प्रिंट मेकर गिल्ड वाला जो ग्रुप है की स्थापना किसने करी, है ना, हु फाउंडेड या एस्टैब्लिश प्रिंट मेकर गिल्ड, ठीक है, ये जो ग्रुप था इसको किसने, तो जयंत गजेरा, जयंत गजेरा ने इस ग्रुप की स्थापना एस्टैब्लिशमेंट की थी। नेक्स्ट देखिएगा लिस्ट वन से सेकंड को क्या करना है, तो मिलाना है। तो पोर्ट्रेट ऑफ पोर्ट्रेट ऑफ गुड़िया रहेगी सुमेरियन, ठीक है, सुमेरिया से रिलेटेड। आर्क ऑफ कंस्टेंटाइन ये रहेगी किसकी, तो रोम की। जिगुरत, ठीक है, ये रहेंगे आपके मेसोपोटामिया में। और हनीवा टेराकोटा बेसिकली जो जापान की फेमस रहेगी, ठीक है। जिगुरत मंदिर हो गया, आर्क ऑफ कंस्टेंटाइन मतलब जो आर्क होते थे ऐसे घुमावदार मेहराब, पोर्ट्रेट ऑफ गुड़िया ये सुमेर का रहेगा, ठीक है। तो इसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए who were member of Vichitra club founded in 1950। अब देखो यही क्वेश्चन डीएसएसबी में पूछा गया, बट उसमें डेट पूछी गई है ना, और यहाँ पे Net में उसके मेंबर पूछे गए, ठीक है। अब देखिएगा जैसे वहां पर क्वेश्चन पूछने का तरीका अलग था, यहाँ पर अलग है। तो विचित्र क्लब बेसिकली जो है गगनेंद्र नाथ, अवनींद्र नाथ और समरेंद्र नाथ यहाँ पे माना गया है, ठीक है। उन आर्टिस्टों के द्वारा इस विचित्र क्लब की स्थापना ये शांति भवन के यानी शांति निकेतन के कला भवन में की गई थी, ठीक है, 1915 करीब में। तो ध्यान रखिएगा अवनींद्र नाथ टैगोर, गगनेंद्र और समरेंद्र नाथ टैगोर क्या रहेंगे, इसके मेंबर रहेंगे अकॉर्डिंग टू जो इन्होंने यहाँ पर माना है, है ना। वैसे रविंद्रनाथ भी जो है मुख्य भागीदार रहते हैं, बट इसके सदस्य यानी मेंबर का पूछा गया। तो देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि given below are two statement, ठीक है, यहाँ पे दो स्टेटमेंट्स है, आपको बताना है कौन सी सही है कौन सी गलत है, किसकी क्या यानी कौन से कथन का दूसरा कथन सही है। तो देखिएगा Rabindranath Tagore painted mostly self portrait, बिल्कुल वो कई सारे सेल्फ पोर्ट्रेट भी किया करते थे रविंद्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट देखिएगा स्टेटमेंट कही जा रही है कि he was never inspired by Freudian psychoanalytic theories. जो फ्रूड जो फ्रूड की थ्योरी थी, है ना, जो फ्राइड थे उनकी थ्योरी कौन सी थी, मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत, है ना, जो आपके सर्रियलिज्म पर बहुत ज़्यादा चलते हैं। तो जो रविंद्रनाथ टैगोर थे वो सेल्फ पोर्ट्रेट मतलब आत्मचित्रण किया करते थे, तो ये तो बिल्कुल सही है। और वो फ्राइड की मनोविश्लेषण सिद्धांत से प्रेरित नहीं थे, तो नहीं मतलब तो ये नेवर इंस्पायर, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो सेकंड वाला जो है गलत है स्टेटमेंट और फर्स्ट वाला सही है, तो जो आंसर माना है यही माना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है कि what effect create through horizontal line. जो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है आपको पता ही होगा, अगर पेंटिंग बना रहे हो तो धरती और आसमान को अलग करती हुई ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है, है ना, तो ये क्या प्रदर्शित करती है, तो थोड़ी सी शांति प्रदर्शित करती है, है ना। तो देखिएगा शो मतलब एजिटेशन दिखाती है, एंजाइटी दिखाती है, व्यग्रता, एक्साइटमेंट दिखाती है, उत्तेजना या प्रशांति। तो ये ट्रंक्विलिटी मतलब शांति, है ना, जिसको प्रशांति भी कहते हैं, है ना, तो थोड़ा सा पीस वगैरह को दर्शाती है। नेक्स्ट देखिएगा कॉन्टे, कॉन्टे टूशे ये कहाँ पर यूज होते हैं, तो ये कॉन्टे हो गए या टूशे हो गए, ये लिथोग्राफी में यूज की जाती है, है ना। जब हम लेविगेटर से इसको ग्राइंड कर लेते हैं अच्छे से लाइमस्टोन को, फिर उसके बाद जब हम पेंटिंग बनाते हैं तो ये कोंटे और टूशे की ही मदद से जो है यूज़ करते हैं ना। ये टूशे कोंटे क्या है तो ब्लैक इंक के और कलर्स भी जो आते हैं आजकल, तो सब कुछ यूज़ होते हैं लिथोग्राफी में। नेक्स्ट देखिएगा, which of the following headline is not written by David Ogilvy. David Ogilvy के द्वारा कौन सी जो हेडलाइन है, है ना, वो शीर्ष पंक्ति वो नहीं लिखी गई। तो इन्होंने देखो ये वाली लिखी है, at 60 miles an hour the loudest noise of the new royal Rolls comes from the electric clock. ठीक है, डेविड ओगिल्वी को फादर ऑफ एडवर्टाइजिंग भी कहा जाता है, तो ये बहुत ही ज़्यादा फेमस रहेंगे, है ना। Now women over 35 look younger, ये भी इनके। The man in the Hathaway shirt, ठीक है, तो ये तीनों ही इनकी हैं जो नहीं है। तो I am love in it, तो ये I am love in it का जो है ये दिया था या लिखा था फेरल विलियम ने। ठीक है, किसने लिखा था तो फेरल फेरल विलियम ने ये जो टैगलाइन है वो लिखी थी, है ना। और आगे चलकर मतलब बहुत ही फेमस गाना बन भी गया था ये, जिसको जस्टिन टिम्बर टिम्बरलेक ने गाया था। ठीक है, तो I am love it need जो मैकडोनल्ड के बहुत ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंट लाइन है। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन क्या है, तो भरहुत का क्वेश्चन है, आपको पता है शुंग काल में भरहुत का स्तूप काफी फेमस है। तो देखिएगा Shunga sculpture of Chola Kuka Yakshi found in Bharhut shows the Yakshi standing on. ठीक है, जो यक्षी है चोला कुका की वो किसके ऊपर खड़ी दिखाई गई है, तो हाथी छोटा सा ऐसे हाथी बना रखा है, है ना, उसके ऊपर जो है चोला कुका ऐसे बड़ी सी खड़ी हुई है। ठीक है, तो वो एलिफेंट के ऊपर क्या है तो खड़ी हुई है, जो भरहुत के अंदर हमें पाया जाता है, जो शुंगकालीन देन है। ठीक है, और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि चौरासी हजार स्तूपों की रचना आ, किस मौर्य शासक ने करवाया था। ठीक है, बुद्ध के अस्थियों पर या उसके मतलब जो भी उन्होंने यूज किया था, है ना, तो उनके ऊपर ना चौरासी हजार स्तूपों की रचना किस मौर्य शासक ने कराई थी, तो वो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मेजोटिंट का आविष्कार निम्नलिखित में से किसने किया। जो मेजोटिंट है आपको पता ही होगा, इसमें रॉकर्स, रोलेट इनका यूज होता है, है ना, बहुत ज्यादा मेहनत होती है इसमें, क्योंकि ये एचिंग का मतलब इंग्रेविंग का प्रोसेस है, है ना, बहुत ही ज्यादा मेहनत लगती है। तो लुडविग वैन गोग, है ना, इनके जो क्या है इन्वेंटर या आविष्कारक माने जाएंगे। ठीक है, किसके, तो मेजो टिंट के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्या पूछा गया कि रिसेंट बुद्धिस्ट मोनास्ट्री, ठीक है, जो पाई गई है कहाँ पर, आ, तो देखिएगा dating to the Kushana period was executed at Mes Aynak, where is this site located. अब देखिए जो मेस आयनक है, है ना, ये हाल ही में जो है मिली है, कुषाण स्थल माना जाता है कुषाण के समय में, है ना, बौद्ध विहार, ठीक है, उसके उत्खनन यानी एक्सकेवेशन में मिले। तो ये पूछा गया कि यह स्थल कहाँ स्थित है, है ना, ये जो लोकेशन है मेस आयनक की, where is it is located, तो ये अफगानिस्तान की तरफ मिली है। आपको पता ही है जो कुषाण राजा थे गंधार स्कूल चलाते थे और गंधार में सबसे पहले क्या किया गया तो पचास हजार से भी ज्यादा बुद्ध की मूर्तियां बनाई गई और महायान की भी जो है वहीं से शुरुआत होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव फोर जीरो, ये क्वेश्चन आईडी है बेसिकली, क्वेश्चन नंबर तो हमारा बीसवा इक्कीसवा चल रहा होगा। तो देखिएगा, write the name of the artist who was inspired by Kalighat Pattachitra. ठीक है, कालीघाट के पट्टचित्र से कौन सा आर्टिस्ट या कलाकार सबसे ज्यादा प्रेरित था, तो ये बहुत ही आंसर जो है सबसे सिंपल था, यामिनी रॉय, है ना, जैमिनी रॉय, कभी यामिनी रॉय भी आ जाता है वाई करके, है ना, कभी जे आता है कभी वाई आता है। ठीक है, तो यामिनी रॉय या जामिनी रॉय, तो बहुत ही ज्यादा इन्फ्लुएंस था इनका, है ना, ये काली घाट के पट्टचित्रों का इनके काम पर। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, पेंटिंग पूछा गया है, स्कल्पचर पूछा गया है, यानी मूर्ति कौन सी, तो बकेट। ठीक है, बुके जो बैंकट वाला है, बुके वाली जो मूर्ति शिल्प है, स्कल्पचर है, वो किसने बनाया, तो पैब्लो पिकासो ने बनाया। ठीक है, और मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि पैब्लो पिकासो कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन है, क्वेश्चन आईडी सिक्स जीरो एट। ठीक है, इसमें क्या पूछा गया है कि करेक्ट क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस या ऑर्डर लगाना है किसका, तो प्रिंट मेकर्स का। ठीक है, तो जो आपका आपके सबसे पहले टोल्सो लोत्रेक बहुत ही ज्यादा फेमस है, अठारह सौ चौसठ में इनका जन्म होता है कहाँ पे, तो फ्रांस में। ठीक है, और लास्ट में लोत्रेक का एक पोस्टर भी पूछा गया है, उसका भी देखेंगे। तो देखिएगा एमिल नोल्डे, ठीक है, एमिल नोल्डे जो है इनका जन्म कब होता है, तो सिक्सटी सेवन, एटीन सिक्सटी सेवन में, कहाँ पे, तो डेनमार्क में। एरिक हैकल, ठीक है, इनका जन्म कब होता है, तो अठारह सौ तिरासी करीब में होता है, जर्मनी के अंदर। एडवर्ड मंच, ठीक है, एडवर्ड मंच का जो जन्म है कब होता था, अठारह सौ तिरसठ में। ठीक है, तो इसके हिसाब से जो है आपको फिर अपना सीक्वेंस लगाना है, कैसे, तो क्रोनोलॉजिकल, है ना, समय अनुसार, ठीक है, काल क्रम के अनुसार या समय के अनुसार या सही क्रम में। ठीक है, तो देखिएगा सबसे पहले कौन सा आ जाएगा, तो 63 वाला आ जाएगा एडवर्ड मंच, है ना, डी आ जाएगा पहले, फिर ए आ जाएगा चौसठ, फिर सड़सठ आ जाएगा, फिर तिरासी। ठीक है, तो डी ए बी सी, ठीक है, डी ए बी सी आपका ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, लुत्रो टोल्स्टॉय लुत्रिक जन्म होता है अठारह सौ चौसठ में, एमिल नोल्डे का होता है अठारह सौ सड़सठ में, एरिक हिक्कल का होता है अठारह सौ तिरासी में और एडवर्ड मंच का जन्म होता है अठारह सौ तिरसठ में, ठीक है। उसी हिसाब से आपको जो है सही सीक्वेंस में लगाना होता है आपका क्या, तो आपके आर्टिस्टों को, ठीक है। तो मतलब आपका एक सेकेंड, तिरसठ, तिरासी, सड़सठ, चौसठ, डी पहला हो गया, बी चौ, डी ए, तो डी ए सॉरी सॉरी ये वाला आपका आंसर सही होगा, ठीक है। पहले जो है Net ने भी यही माना, बट फाइनल आंसर की में यही माना, ठीक है, जो अभी हिसाब से बताया मैंने तो वो बिल्कुल सही है, ठीक है, यही सीक्वेंस आपका चलेगा, ये आपका आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन है web design refers to the design of website that are displayed on which of the following. अब देखो कोई वेबसाइट है उसके लिए आपको क्या चाहिए, तो इंटरनेट चाहिए, ठीक है, तो वो तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, और स्क्रीन चाहिए क्योंकि प्रिंट तो होती नहीं है वेबसाइट, तो उसको आपको ऑनलाइन ही किसी स्क्रीन पर, चाहे मोबाइल हो, टैबलेट हो, कंप्यूटर, लैपटॉप, उसी पे देखना पड़ता है, ठीक है। तो देखिएगा वेब डिज़ाइन का अर्थ है कि वह वेबसाइट डिज़ाइन जो निम्नलिखित में से प्रदर्शित होता है, तो प्रदर्शित क्या होता है, तो इंटरनेट पे ही दिखता है। नेक्स्ट देखिएगा, who was author the book art as experience. देखो कितना अच्छा क्वेश्चन है कि ये बुक का पूछा गया कि किसने लिखी, तो आर्ट एज एक्सपीरियंस ये बुक लिखी है जॉन डेवी ने, ठीक है। जॉन डेवी का बहुत ही ज़्यादा फेमस एक लर्निंग रहता है, है ना, लर्निंग बाय डूइंग, ये बहुत ही ज़्यादा जो है एग्जाम्स में भी आता है। लर्निंग बाय डूइंग किसने दिया, और इससे जो है बच्चे सबसे ज़्यादा सीखते हैं, है ना, खुद करके सीखना ना, लर्निंग बाय डूइंग, ठीक है, खुद करो और खुद सीखो, है ना, बहुत सारी गलती करके सीखते हैं, सही भी करते हैं, तो लर्निंग बाय डूइंग इसी जॉन डीवी ने दिया था, जिसने ये आर्ट एज एक्सपीरियंस वाली बुक लिखी, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, find the book which were written by OC Ganguly, है ना, ओसी गांगुली के द्वारा जो लिखी गई बुक है वो हमें आइडेंटिफाई करनी है। तो देखिएगा कौन सी रहेगी, तो रागा एंड रागनीज इनकी एक बुक है, और एक राजपूत पेंटिंग, राजपूत पेंटिंग 1916 में एक और जो है विद्वान ने लिखी थी जो श्रीलंका के थे, आपको बस कमेंट सेक्शन में लिखना है उनका नाम, ठीक है। तो राजपूत पेंटिंग ओसी गांगुली ने भी लिखी है ना, और रागास एंड रागनीज, ये दो बुक्स इनकी रहेगी, है ना, रागास एंड रागनीज और राजपूत पेंटिंग ओसी गांगुली की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से किस मूर्ति में शिव की छवि गज हस्त मुद्रा में दर्शाई गई है? देखिए गज हस्त मुद्रा क्या होता है, तो गज हस्त मुद्रा अगर आपने नटराज की जो मूर्ति है, है ना, उसको अच्छे से स्टडी किया है या देखा है, तो जिसमें शिव जो है बहुत ही मतलब अति भंग वाली मुद्रा में होते हैं, है ना, उनका जो लेफ्ट हैंड है, है ना, वो कैसा होता है, तो ऐसा होता है, ठीक है, जो लेफ्ट हैंड होता है वो ऐसा होता है, राइट हैंड ऐसे अभय मुद्रा में होता है, ठीक है, जो विश्व के कल्याण का सूचक होती है, ठीक है, जिसमें आशीर्वाद दिखाते हैं। तो ये लेफ्ट हैंड जो है शिव का, है ना, ये वाला जो हिस्सा है इसको कहते हैं गज हस्त मुद्रा, ठीक है। जैसे ये अभय मुद्रा हो गई, ये लेफ्ट वाला हो गया गज हस्त मुद्रा, मतलब आप गज का जो सर बनाते हो, ठीक है, ऐसे तो गज होता है मतलब हाथी होता है, ठीक है, तो वैसे ही जो है ऐसी मुद्रा में दिखाना वो गज हस्त मुद्रा हो जाती है, ठीक है। तो शिव की जो मूर्ति है वो नटराज में जो है प्रदर्शित होती है वाली मुद्रा। और आपको मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना है कि पूरे नटराज की जो मूर्ति है वो कौन से मुद्रा में है, है ना, कौन से पोस्चर में, तो उसके बारे में आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन, देखिएगा भारत में काष्ठ उत्कीर्णन की शुरुआत किसने करी, है ना, जो वुड इंटैग्लियो प्रोसेस है इंट्रोड्यूस इन इंडिया, तो किसने करी, तो ये सनत कर ने करी थी, ठीक है, सनत कर ने करी थी। अब मेरे को आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि विस्कोसिटी को इंडिया में कौन लेके आया था, है ना, विस्कोसिटी, तो इसका तो वैसे मैंने ऊपर कई क्वेश्चंस में आंसर दे भी दिया होगा, है ना, तो उसको भी थोड़ा सा ध्यान रखना और कोशिश करना कमेंट सेक्शन में आंसर ये सारी चीज़ें करने की, ठीक है, क्योंकि देखिए क्या होता है जब टीचिंग आप कर रहे हो तो एक पूरा प्रोसेस होता है कि आप पढ़ा रहे हो, पूरा फीडबैक भी आ रहा है, है ना, उससे क्या होता है कि अगर आप वीडियो यहाँ तक देख रहे हो तो आपको समझ में भी आ रहा होगा, है ना, तो अगर आप तुरंत एक्शन लोगे, रिएक्ट करोगे, तो उससे क्या होगा, आपकी लर्निंग भी होगी, है ना, और मेरे द्वारा कुछ दिया गया तो वो भी आपको जो है समझ में आएगा, ठीक है। तो देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन 578 आईडी का है, इसमें पूछा गया है the most common length and TV, जो कॉमन लेंथ यानी ड्यूरेशन दी जाती है टीवी कमर्शियल की, जो टीवी पर एड्स वगैरह आती है, है ना, तो क्या रहती है नॉर्मल, तो करीब माना गया इनमें तो 15 सेकेंड से 30 सेकेंड का जो एक कमर्शियल होता है वो रहता है, मतलब टीवी पर जो विज्ञापन है वो दिखता है हमें 15 से 30 सेकेंड का, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा ब्लोइंग द कोच, ठीक है, ये मूर्ति है किसकी, तो स्कल्प्टर किसके द्वारा बनाया गया है, तो विनायक पांडुरंगा कर्माकर, ठीक है, कर्माकर के द्वारा इसको रचित किया गया है, क्रिएट किया गया है स्कल्पचर को। नेक्स्ट देखिएगा identify the artist who were associated with school of Bauhaus, ठीक है, ये बाहुआस का मतलब क्या होता है, तो बिल्ड ए हाउस, ठीक है, मतलब घर बनाना, है ना। तो उस समय जो है जो वर्ल्ड वॉर टू हुआ था तो उसके ही जो दौरान जर्मनी वगैरह में ये बहुत ही अच्छा चला था, एक आर्ट मूवमेंट था जिसमें बिल्डिंग्स वगैरह को बनाया गया था, तो उससे एसोसिएटेड जो आर्टिस्ट है, है ना, उस स्कूल से, तो वो कौन कौन से हैं तो वो पहचानना है ना। तो बहुआ स्कूल से संबंधित कलाकार को क्या करना है, तो पहचानना है। तो ये जो मोहाल नेगी है ये भी बाहुआ से रिलेटेड है, और पॉल क्ली, ठीक है, ये दोनों ही किससे रिलेटेड है, तो बाहुआ से रिलेटेड आर्टिस्ट रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, विज्ञापन कला का जनक, द फादर ऑफ एडवर्टाइजमेंट, ठीक है। तो वैसे मैंने आपको आंसर दे ही दिया था पहले कि ये रहेगा आपका डेविड ओगिल्वी, ठीक है। तो डेविड ओगिल्वी ही रहेगा, है ना। और इनकी एक बड़ी अच्छी बुक है, है ना, ब्लड से रिलेटेड है, वो बहुत ही शानदार और मतलब एडवर्टाइजिंग अगर एजेंसी में कोई है तो वो जरूर देखा होगा उस बुक का, ठीक है। तो उस बुक को कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, है ना, जो डेविड ओगिल्वी ने खुद लिखी थी, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा सीटीपी जो टर्म है, शब्द है, है ना, उसका अर्थ क्या होता है, ठीक है। तो इसमें माना गया कंप्यूटर टू प्लेट, ठीक है। कंप्यूटर टू प्लेट का मतलब क्या माना गया है, तो सीटीपी मतलब कंप्यूटर टू प्लेट। देखिए हमारे 50 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं, है ना। तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है लिंक मिल जाएगा किसका, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस पूरे पेपर का जो है लिंक मिल जाएगा, पीडीएफ मिल जाएगा, डाउनलोड करें, प्रिंट करें, है ना, खुद अटेम्प्ट करें और जल्दी से जल्दी कॉन्फिडेंस कर ले कि ये सारे क्वेश्चन मेरे को अब आते हैं, है ना। और क्योंकि देखिए क्या होता है, 4 से 5, इस बार तो करीब 6-7 क्वेश्चन जो रिपीट हुए हैं, है ना, प्रीवियस से लिए गए हैं, बट नए क्वेश्चन भी इस बार कई सारे भी देखने को मिले, है ना। तो क्वेश्चन को ज़्यादा से ज़्यादा समझने की कोशिश करें, ठीक है। और किसी को भी अगर कोचिंग वगैरह लेनी है तो वो कांटेक्ट कर सकता है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी जो है फ़ोन नंबर वगैरह दे दूंगा, ठीक है। बाकी के जो नेक्स्ट 50 क्वेश्चन होंगे ना, 51 से लेकर 100 तक के, है ना, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। So thanks for watching this video, Keshav this side and signing off.